अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको जश्न Milad-Un-Nabi बहुत बहुत मुबारक हो। तो Milad-Un-Nabi के मौके पर हम आपको आज एक बहुत ही रेसि बहुत ही अच्छी रेसिपी यानी कि पूरियों की रेसिपी आपको बताएंगे। ये तीन टाइप्स की पूरी की रेसिपी हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। एक तो हलवा पूरी यानी कि दाल की पूरी, एक खोए की पूरी और chobe ki poori। ये तीनों पूरियाँ कैसे बनाते हैं हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। तो प्लीज़ आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए पूरियाँ कितनी अच्छी बनती है, हलवे की पूरी। और ये है khowa poori जो बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार होती है। और ये है chobe ki poori। तो इन तीनों पूरियों की रेसिपी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो एंड तक वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने एक केजी मैदा ले लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं 250 ग्राम्स रवा और इसमें हम ऐड कर लेते हैं असली घी। ये चार बड़े चम्मच मैंने घी के लिए हैं और इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच, एक टीस्पून नमक। और इसको पहले हम घी, नमक और रवा, मैदा सारी चीज़ों को एक जगह कर लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे पहले। ये देखिए इस तरह से मुट्ठी बनने पर ऐसा होना चाहिए आटा, जब तक इसको अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे और दूध ऐड कर कर के हम थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके आटे को मिक्स कर लेंगे, आटे को गूंद लेंगे। देखिए इस तरह से गूंद लेना है। पूरा आटा हमने दूध से ही मिलाया है, दूध से ही भिगाया है, पानी का यूज़ हमने बिल्कुल नहीं किया है। आप चाहें तो थोड़ा पानी और थोड़ा दूध भी यूज़ कर सकते हैं मिक्स करने के लिए आटे को। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी अच्छी तरह से हमने इसको गूंद लिया। अब हम इसको दो से तीन घंटे के लिए रेस्ट करने लग, रख देंगे। तो चलिए हम सबसे पहले चोबे का जो मसाला होता है वो तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने तीन बड़े बड़े सूखे खोपरे को ग्रेट कर लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच खसखस यानी कि पॉपी सीड्स और एक चम्मच मैं ऐड कर दूँगी कार्डमम पाउडर यानी कि इलायची पाउडर, हरी इलायची का पाउडर। और ये एक बड़ा चम्मच मैंने कटे हुए बादाम का ऐड किया है, एक बड़ा चम्मच काजू।
एक बड़ा चम्मच किशमिश। आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। एक कप मैंने ऐड किया है यहाँ पर शक्कर। आप मिठास अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ऐड किया है अब तरबूज और खरबूज के बीज। आप चाहे तो आपके पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो ये चोबे का मसाला बिल्कुल तैयार है। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर तैयार कर लेते हैं चने की दाल का हलवा। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी यानी कि 500 ग्राम्स चने की दाल को एक घंटा पहले से भिगा कर रख लिया था। अब ये भिगी हुई दाल को मैं कुकर में डाल दूँगी। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हम। और इसका लिड बंद करके हम चार से पाँच सीटी होने तक हाई फ्लेम पर रखेंगे और उसके बाद हम स्लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक इसको पका लेंगे। तो ये देखिए पंद्रह मिनट तक स्लो फ्लेम पर पक चुकी थी दाल। तो देखिए आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से गल गई दाल, क्योंकि हमने इसे भिगा कर रख लिया था दाल को, इसलिए ये बहुत अच्छी तरह गल गई है। अगर आपकी दाल इस तरह से नहीं गली है तो आप इसे ठंडा होने दें और इसके बाद इसको ग्राइंडर में थोड़ा सा ग्राइंड कर लें। तो दाल को अच्छी तरह से मैश कर लिया मैंने। इसके बाद हम एक भगोना ले लेंगे और इसमें असली घी ऐड कर लेंगे, दो बड़े चम्मच। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे इलायची पाउडर यानी कि कार्डमम पाउडर, और इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे, किशमिश, बादाम और काजू, और इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे ड्राई फ्रूट्स को भी। तो यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी यानी कि एक कटोरी भर के इसमें मैंने ऐड किया है ग्रेट किया हुआ खोपरा। ये जो मैंने चोबे का मसाला पहले बनाया था उसी में से मैंने थोड़ा सा बचा कर रख लिया था, ग्रेट किया हुआ खोपरा। तो ये भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे हम। इसके बाद जो दाल का पेस्ट है वो इसमें ऐड कर लेना है। तो अब हम चने की दाल के पेस्ट को सारी चीज़ों के साथ, घी और ड्राई फ्रूट्स के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर या फिर आप ऑरेंज कलर भी यूज़ कर सकते, वो थोड़ा सा मैंने डाल दिया है इसमें, और इसको अच्छी तरह से मैं मिक्स कर दूँगी। अब इसके बाद हम इसमें शक्कर ऐड कर लेंगे।
यहाँ पर मैंने चार कप शक्कर ऐड की है। आप शक्कर अपने टेस्ट के हिसाब से चख कर ऐड कर लीजिएगा। अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते। तो ये आप देख सकते हैं, शक्कर ऐड करने के बाद थोड़ा सा पतला हो गया है ये चने की दाल का मिक्सचर। अब हम इसको अच्छी तरह से भून भून कर पकाएंगे। तो ये देख सकते हैं आप, अपने साइड्स छोड़ रहा है ये दाल का हलवा। तो बहुत अच्छी तरह से इसको भून लेना है ताकि जो शक्कर है वो अच्छी तरह से कुक हो जाए और जो दाल है वो बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाए सारी चीज़ों के साथ। ये देखिए, कम से कम हमने 10 मिनट तक इसको अच्छे से भून लिया है। तो अच्छे से भुन जाने के बाद हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। कम्प्लीटली ठंडा हो जाना चाहिए हलवा ये। तो चलिए, जब तक ये ठंडा हो रहा है हम खोए का मिक्सचर बना लेते हैं। यहाँ पर हम एक बर्तन ले लेंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच हम घी ऐड कर देंगे। तो घी अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर लेते हैं इलायची पाउडर का एक टीस्पून। इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इलायची पाउडर को घी के साथ। और इसके बाद हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे, काजू, बादाम, किशमिश। अगर आप चाहें तो इसमें कोई और ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते, या अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते, आप सिर्फ खोए का ही मिक्सचर भी बना सकते। तो थोड़ा सा फ्राई कर लेने के बाद ड्राई फ्रूट्स को हम इसमें khowa ऐड कर देंगे। ये फीका khowa है, मीठा नहीं है ये। अगर आप मीठा khowa यूज़ कर रहे हैं तो शक्कर आप देख कर डालिएगा, टेस्ट करके। तो देखिए, khowa ऐड करने के बाद हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे घी के साथ, ताकि khowa जो है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि पाँच मिनट के बाद khowa अच्छे से मेल्ट हो गया है। देखिए, khowa अच्छे से मेल्ट हो गया। तो इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। khowa, खोए का मिक्सचर जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद हम शक्कर का जो पाउडर होता है, शक्कर को हमने पाउडर कर लिया है ग्राइंडर में।
दो ग्लास शक्कर को मैंने पाउडर करके रख लिया, वो अब इसमें डाल देंगे हम। फ्लेम हमारी ऑफ़ है और khowa बिल्कुल ठंडा हो चुका है तो उसी के बाद मैंने यहाँ पर शक्कर का पाउडर ऐड किया है और इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं शक्कर का पाउडर ऐड करने के फ़ौरन बाद ही khowa कितनी आसानी से एकदम लिक्विड साइड पर आ गया है। तो ये देख सकते हैं आप हमारे तीनों मिक्सचर्स, खोए का मिक्सचर, चने की दाल का हलवे का मिक्सचर और ये चोबे का मिक्सचर तीनों भी तैयार है। तो चलिए अब हम पूरियाँ बनाने की तैयारी करते हैं। तो ये देखिए जो मैंने आटा गूंद कर रख लिया था उसमें से मैंने थोड़ा सा आटा ले लिया है। इसको मैंने से मैंने अच्छे से गूंद लिया था। तो अब मैं इसको बेल लूँगी राउंड शेप में और इसके बाद इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है और अपने हाथों से इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर लेना है और इस तरह से टर्न करके हम इसके छोटे छोटे पोर्शंस तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे और इसके हम पेड़े बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से स्प्रेड करते जाइए और इसके पेड़े बनाते जाइए आप। इसको हम चपटा करके रख देंगे। तो ये देखिए हमारे पेड़े यहाँ पर तैयार है। एक पेड़ा हम ले लेंगे और इसको सूखे आटे से थोड़ा डस्ट करके इसको हम बेल लेंगे राउंड शेप में। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करके हम इसको बेलते जाएंगे। ज़्यादा पतला नहीं बेलना है या फिर ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है, मीडियम ही रखना है आपको। तो ये देखिए बेल लेने के बाद हम इसमें सबसे पहले चोबे का जो हमारा मिक्सचर है वो दो चम्मच ऐड कर देंगे, दो टीस्पून, और इसको एक जगह कर देंगे। उसके बाद हम इसके साइड्स में पानी लगा देंगे। एक साइड ही पानी लगाना है, एक साइड से इस तरह से चिपका देना है। फिर इसको देखिए कॉर्नर्स को अच्छी तरह से चिपकाना है। इसके बाद आपको जो मर्ज़ी आए वो मर्ज़ी से आप डिज़ाइन बना सकते हैं। मैं यहाँ पर फोक यूज़ कर रही हूँ, फोक से मैं यहाँ पर डिज़ाइन बना रही हूँ। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते। तो ये देखिए ये chobe ki poori बिल्कुल तैयार है। इसको हम साइड में रख देंगे। तो इसी तरह से हम एक और पूरी बनाकर आपको दिखाएंगे। इस तरह से हम पहले बेल लेंगे इसको।
हम यहाँ पर आपको चने की दाल के हलवे की पूरी बता रहे हैं। ये जो बेल लेने के बाद ये जो चने की दाल का जो मिक्सचर है, वो इसके ऊपर हम रख देंगे। अगर थोड़ा सा हार्ड हो गया है आपके चने की दाल का हलवा तो आप ये हलवे के ऊपर थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हैं इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करने के लिए। और ये देखिए, दोनों साइड्स को हम इस तरह से सील कर लेंगे पानी लगाकर। और इस तरह से इसको हम डिज़ाइन बना देंगे इसके ऊपर। तो ये दाल के हलवे की पूरी भी बिल्कुल तैयार है। और एक और पूरी हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर khowe ki poori। तो ये देख सकते हैं आप, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद पूरी तरह से ये थोड़ा सा हार्ड हो गया है अब खोए का मिक्सचर। तो ये भी हमने दो टीस्पून ऐड किया है यहाँ पर। और इसको पानी लगाकर ये भी हम सील कर लेंगे। और उसके बाद आप इसे कोई भी शेप दे सकते, कोई भी डिज़ाइन बना सकते। आप तीन पूरियों को अलग अलग डिज़ाइन बनाइए क्योंकि तलने के बाद ये बिल्कुल समझ में नहीं आएगा कि कौन सी पूरी के अंदर कौन सी फिलिंग है। तो अलग अलग डिज़ाइन दीजिए आप तीनों पूरियों को। तो ये देख सकते हैं आप, हमारी पूरियाँ यहाँ पर हमने बेल कर बेल कर रख दी है पूरी। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल ऐड कर लिया और इसको गर्म होने के लिए रख दिया था हाई फ्लेम पर। तो अब हम एक एक पूरी इसमें डाल देंगे तेल में और इसको फ्राई करते जाएँगे। एकदम ज़्यादा पूरियाँ नहीं डालना है तेल में। अगर आपके पास क्वांटिटी में आप ज़्यादा बना रहे हैं तो पूरियाँ आप एक बड़ा ही कढ़ाई, बड़ी सी कढ़ाई लीजिए आप फ्राई करने के लिए। तो ये देख सकते हैं पूरी ऐड करने के बाद हम इसके ऊपर चम्मच से गरम तेल डालेंगे पूरियों के ऊपर और इस तरह से इसको प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। इस तरह से प्रेस करने से ये अच्छी तरह से फूल जाती हैं पूरियाँ। तो दोनों साइड से थोड़ा सा गोल्डन कलर आने तक इसको फ्राई कर लेना है पूरियों को। तो ये आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये अच्छी तरह से फ्राई हो गए। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये पूरियों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो एक और बार हम पूरियों को डालकर तल लेंगे। तो इसी तरह से सारी पूरियों को फ्राई कर लेना है। धीमी आंच पर थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं हमारी ये पूरियाँ बनकर बिल्कुल तैयार है। chobe ki poori, हलवे की पूरी और खोए की पूरी, तीनों पूरियाँ बिल्कुल तैयार है। ये देखिए हम आपको यहाँ पर तोड़कर बताते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनी है ये पूरियाँ और अंदर से भी बहुत अच्छी सॉफ्ट है। तो ये देखिए हलवे की पूरी, दाल के हलवे की बहुत ही टेस्टी बनी है, शक्कर एकदम बराबर है। तो ये देख सकते हैं आप, ये है खोए की पूरी, ये भी बहुत टेस्टी बनी है। और नेक्स्ट हम आपको ये chobe ki poori बता रहे हैं, ये भी बहुत क्रिस्पी बनी है और बहुत ही टेस्टी भी है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए इस ईद पर और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकॉन नज़र आता है उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिए। Thanks for watching.